इस वीडियो में हम बात करेंगे urbanization के बारे में। Urbanization क्या है? Urbanization means urbanization is a population shift from rural to urban areas. Means क्या है कि धीरे धीरे क्या है, आप भी देख रहे होंगे कि धीरे धीरे जो गाँव थे हमारे, पहले क्या थे, गाँव थे। अब जो हमारे गाँव हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, रूरल एरियाज़। तो जो हमारे गाँव हैं वो धीरे धीरे क्या है, सिटीज़ में कन्वर्ट होते चले जा रहे हैं। या जो ऐसे, जो गाँव के लोग भी क्या है, धीरे धीरे सिटीज़ की तरफ मूव हो रहे हैं। मतलब क्या है, गाँव से निकल कर शहरों की तरफ जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि वहाँ पे क्या है, उनको बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, उनको रोज़गार मिल सकता है, उनको रहने के साधन अच्छे मिल सकते हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ अच्छी मिल सकती हैं। तो इसलिए धीरे धीरे क्या है, रूरल एरियाज़ के जो लोग हैं धीरे धीरे अर्बन एरियाज़ की तरफ मूव हो रहे हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं, urbanization कहते हैं। तो urbanization में क्या है कि जो आपके गाँव थे वो भी सिटीज़ में कन्वर्ट हो रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि क्या है, ओवर पॉपुलेशंस के वजह से धीरे धीरे क्या है, लोग शिफ्ट हो रहे हैं रूरल टू अर्बन एरियाज़। तो ओवर सबसे मेजर इफेक्ट है urbanization में ओवर पॉपुलेशंस। ओवर पॉपुलेशंस होने के वजह से क्या है, लैंड की नीड होने के वजह से एग्रीकल्चर लैंड को क्या है, हम घरों में कन्वर्ट करते चले जा रहे हैं। क्योंकि ओवर ओवर पॉपुलेशंस की वजह से लोग लोगों की मतलब एक साथ जॉइंट फैमिली जो होती है, तो जॉइंट फैमिली में लोग पसंद नहीं करते हैं रहना। तो जिस वजह से क्या है, हर एक को अपना अलग अलग घर चाहिए। तो जिस वजह से क्या है, ज़्यादा ज़्यादा लैंड का यूज़ हो रहा है और ज़्यादा ज़्यादा लैंड यूज़ होने के वजह से क्या है, वेरियस टाइप्स के इन्वायरमेंट में इफ़ेक्ट पड़ते हैं। तो urbanization भी क्या है, इन्वायरमेंट या कहें इकोसिस्टम पे इनडायरेक्टली अफेक्ट डालता है। अब बात करेंगे urbanization in India. Means India के अंदर आप देख रहे हैं कि मीन्स धीरे धीरे पॉपुलेशंस एनहांस होती चली जा रही है। तो ये क्या है, एक तरीके से मीन्स पॉपुलेशंस या कहें जनसंख्या बढ़-, बढ़ना भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है। और ये मीन्स ओवर पॉपुलेशंस के वजह से आपके इन्वायरमेंट पे directly as well as indirectly दोनों तरीके से इफ़ेक्ट डलता है। तो urbanization के अगर अकॉर्डिंग देखें तो इंडिया में क्या है, urbanization रेट ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि धीरे धीरे लोग क्या है, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ और या कहें अपने रोज़गार के लिए, अपने कमाने के लिए वो धीरे धीरे गाँव से शहरों की तरफ मूव हो रहे हैं। उन, उनको वहीं जो सिटीज़ की चमक धमक देखकर या कहें उनका बेटर फैसिलिटीज़ देखकर वो धीरे धीरे क्या है, गाँव से शहरों की तरफ मूव कर रहे हैं। तो इस वजह से क्या है, पॉपुलेशंस जो, जो अर्बन, अर्बन एरियाज़, इंडिया के जो अर्बन एरियाज़ हैं उनमें पॉपुलेशन धीरे धीरे एनहांस होती चली जा रही है कंपेयर टू रूरल एरियाज़।
अगर देखें नाइन्टीज़ की अगर बात करें तो नाइन्टीज़ में 11.4 परसेंट थी, वहीं क्या है अब 2001 तक यही संख्या क्या है 28.53 परसेंट हो गई है और 2011 में यही 30 परसेंट हो गई है और रिसेंट में 31.16 परसेंट ये अर्बनाइजेशंस चल रहा है। अब इसकी कॉजेज़ क्या हैं अर्बनाइजेशंस के? अर्बनाइजेशन के फर्स्ट कॉज है इंडस्ट्रियलाइजेशन। अर्बनाइजेशन का फर्स्ट कॉज है इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या है? मीन्स अर्बनाइजेशन का डायरेक्टली इफेक्ट क्यों डालता है इंडस्ट्रियलाइजेशन? क्योंकि क्या है, इंडस्ट्रियलाइजेशन होने की वजह से, मीन इंडस्ट्रीज़ फॉर्म होने की वजह से लोगों को बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी को जीने के लिए। तो अपनी बेटर अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, एम्प्लॉयमेंट्स के लिए, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के लिए लोग क्या है, गाँव से शहरों की तरफ मूव कर रहे हैं, क्योंकि शहरों में क्या है, इंडस्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रीज़ या कहें इंडस्ट्रियलाइजेशन होने की वजह से वहाँ पे उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सकता है और वो अपनी बेटर लाइफ जी सकते हैं। तो इसलिए क्या है, इंडस्ट्रियलाइजेशन मेन कॉज है आपके अर्बनाइजेशन का। नेक्स्ट वन है सोशल फैक्टर। सोशल फैक्टर्स में क्या है, जो आपके रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ रूरल एरियाज़ में क्या है, उनको बेटर फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड हो पाती है। तो रूरल एरियाज़ के अर्बन एरियाज़ की चकाचौंध देखकर वो क्या है, रूरल अपने गाँव से सिटीज़ में आना स्टार्ट हो गए हैं। तो इसका मेन रीज़न क्या है सोशल फैक्टर्स में, first one attraction of cities, better standard of living, better education facilities, need for status. तो ये सारी चीज़ों को देख कर क्या है, लोग माइग्रेट कर रहे हैं, मीन्स रूरल से अर्बन एरियाज़ में माइग्रेट हो रहे हैं, जिस वजह से क्या है, सिटीज़ में पॉपुलेशन एनहांस होती चली जा रही है। और पॉपुलेशन एनहांस होने की वजह से भी क्या है, जो आपके रिसोर्सेज हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ हो रहा है और पॉपुलेशन पॉपुलेशन एनहांस होने की वजह से पॉल्यूशंस भी क्रिएट हो रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा है आपकी एयर पॉल्यूशंस, जो क्या है आपकी मीन्स एक तरीके से कहा जाए सिटीज़ में ज़्यादा पॉपुलेशन होने की वजह से वहाँ की लैंड पूरी कवर हो गई है। तो कवर अप होने की वजह से वहाँ पे प्लांट्स बचे नहीं हैं, प्लांट्स को डिफॉरेस्ट कर दिया गया, जिस वजह से वहाँ के वहाँ पे पॉल्यूशन ज़्यादा क्रिएट होने लगा है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें दिल्ली मुंबई की तरफ, तो वहाँ पे क्या है, पॉल्यूशन ज़्यादा पॉल्यूशंस मिलेगा आपको देखने को। नेक्स्ट वन क्या है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़। थर्ड कॉज है आपकी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, मीन्स क्या है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, शहरों में इंडस्ट्रियलाइजेशन होने की वजह से लोग क्या है, अपने रोजी रोजगार या कहें एम्प्लॉयमेंट के लिए रूरल एरिया से अर्बन एरिया की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वन है मॉडिफिकेशंस। मॉडिफिकेशंस क्या है, मी मॉडर मॉडराइजेशंस में में क्या आएगा आपकी, जैसे आपकी बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर्स मीन्स क्या है गाँव में क्या लोग कच्चे मकानों में रहते हैं, शहरों में पक्के मकान में उनको रहना अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव लगता है। दूसरा क्या है कम्युनिकेशन देखकर। नेक्स्ट क्या है medical facilities better medical facilities भी प्रोवाइड हो जाती है, जिस वजह से क्या है लोग रूरल एरिया से सिटीज़ की तरफ माइग्रेट करना स्टार्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है रूरल अर्बन ट्रांसफॉर्मेशंस मीन्स क्या है, जो लोग गाँव से शहरों में आते हैं तो उन फिर वो, वो वहाँ की रहन सहन को देखकर दोबारा रूरल एरियाज़ में नहीं जाते हैं, तो वो अर्बन एरियाज़ में ही अपने रहने का ठिकाना, क्योंकि वहाँ वहीं उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड हो जाता है, तो इस वजह से वो वहीं रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो जो रूरल लोग हैं वो अर्बन एरिया में ही ट्रांसफॉर्म होते चले हैं, मतलब गाँव से सिटी की तरफ ही आने के बाद फिर दोबारा मूव नहीं करते, वहीं वे ही अपने एम्प्लॉयमेंट के साथ वहीं रहना स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट है इफ़ेक्ट ऑफ urbanization. अब urbanization के इफ़ेक्ट क्या होंगे, तो फर्स्ट जो इफ़ेक्ट होगा means over populations, problems of over populations. गाँव से शहरों की तरफ लोग मूव होंगे तो गाँव सिटीज़ में क्या है ओवर पॉपुलेशंस होना स्टार्ट हो जाएँगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहना स्टार्ट हो जाएँगे, जिस वजह से क्या है लोगों को रहने के लिए बेटर घर नहीं मिलेंगे, मतलब और ज़्यादा अच्छे घर नहीं मिल पाएँगे, तो बहुत सारे ऐसे झोपड़पट्टी या कहें एक तरीके से कंजस्टेड एरिया में रहना स्टार्ट कर दें, जिस वजह से वेरियस टाइप्स की डिजीज़ेस भी क्रिएट होना स्टार्ट हो जाती है कंजस्टेड एरिया में रहने की वजह से। उनको बेटर मेडिकल फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड नहीं हो पाती है ओवर पॉपुलेशन होने की वजह से, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड नहीं हो पाती है। एम्प्लॉयमेंट तो होता है लेकिन उनके पास बेटर फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं ओवर पॉपुलेशन की वजह से। नेक्स्ट क्या है, Disintegration of joint family. Joint means पहले क्या था, लोग एक साथ रहते थे तो एक पीढ़ी दर पीढ़ी लोग एक साथ ही रहते थे, लेकिन अब क्या है हर कोई अपना अलग-अलग रहना चाहता है, तो जिस वजह से क्या है जॉइंट फैमिली धीरे-धीरे क्या हो रही है, सेपरेट हो रही है। और जॉइंट फैमिली सेपरेट होने की वजह से क्या है, जहाँ एक घर की नीड होती थी वहाँ क्या है चार लोगों के लिए चार घर बनते हैं, तो जिस वजह से क्या है ज़्यादा लैंड की नीड होती है, ज़्यादा लैंड के लिए डिफॉरेस्टेशन होता है और डिफॉरेस्टेशन की वजह से इन्वायरमेंट कॉज होता है इनडायरेक्टली। नेक्स्ट क्या है, कॉस्ट ऑफ लिविंग मीन्स क्या है, मेजर प्रॉब्लम्स होती है सिटीज़ में हाई कॉस्ट मीन्स जैसे गाँव में आ, आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी कम चीज़ों में भी सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन सिटीज़ में क्या है आपको आपको ज़िंदा रहने के लिए या कहें आपको रहने के लिए वहाँ पे कॉस्ट पे करनी होती है। तो एक तरीके से क्या है सिटीज़ में जो मेट्रो सिटीज़ होती है जैसे कि मुंबई बेंगलोर वगैरह हुई, तो वहाँ पे सर्वाइव करने के लिए लोगों को हाई कॉस्ट पे करना होता है। नेक्स्ट है problems of pollutions over populations की वजह से और ज़्यादा ज़्यादा ओवर रिसोर्सेज री ओवर रिसोर्सेज की यूज़ करने के वजह से भी क्या है धीरे धीरे आपके इन्वायरमेंट पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है। तो जो क्या करता है पॉल्यूशंस कॉज करता है। वाटर पॉल्यूशंस भी कॉज करेगा एयर पॉल्यूशंस भी कॉज करेगा नॉइज़ पॉल्यूशंस भी कॉज करेगा सॉइल पॉल्यूशन भी कॉज होगा, है। और नेक्स्ट है आपकी स्ट्रेस मीन्स क्या है ओवर पॉपुलेशन की वजह से भीड़ भाड़ रहेगी ज़्यादा भीड़ की वजह से आपके ऊपर भी बर्डन ज़्यादा रहेगा और एक तरीके से स्ट्रेस फील होगा। अब पॉजिटिव इफेक्ट क्या है आपके अर्बनाइजेशन के? मीन्स जो रूरल पीपल्स हैं वो माइग्रेट हो रहे हैं अर्बन एरियाज़ की तरफ, क्योंकि क्या है अर्बन एरियाज़ में उनको बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है, क्योंकि वहाँ पे क्या है इंडस्ट्रियलाइजेशन है, इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बेटर होगी, ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशंस की फैसिलिटीज़ भी बेटर होंगी, एजुकेशन फैसिलिटीज़ भी बेटर होंगी और मेडिकल फैसिलिटीज़ भी बेटर होगी और उनकी लिविंग या कहें रहने की जो जो रहने का उनकी या कहें लिविंग्स जो स्टैंडर्ड हैं वो भी इंक्रीज़ होंगे उनके। तो ये क्या है, ये पॉजिटिव इफेक्ट हैं आपके अर्बनाइजेशंस के।